तो दोस्तों जब भी आप YouTube music library से किसी म्यूजिक को डाउनलोड करते हैं तो ज़्यादातर ऐसा होता है कि जो आपको अभी शो कर रहा है music in this video वो आपको अपनी वीडियो में दिखाई देता ही देता है। तो दोस्तों YouTube music library से भी डाउनलोड करने के बाद, उसको यूज़ करने के बाद ये कैसे आ रहा है, क्यों आ रहा है, क्या ये क्लेम है, क्या इससे हमें अपना रेवेन्यू किसी के साथ शेयर करना पड़ेगा या फिर हमें कॉपीराइट आ सकता है, तो इन सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सबका KnowledgeEntertainers में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं YouTube music library के बारे में पूरी डिटेल में। तो दोस्तों मैंने इससे पहले एक वीडियो अपलोड की थी, जैसे अभी आपको यहाँ पर थंबनेल दिखाई दे रहा होगा, तो मैंने अपलोड की थी, उसमें मैंने बताया था कि YouTube music library से क्या हमें कॉपीराइट या फिर क्लेम आ रहा है। तो दोस्तों आज उसी टॉपिक को मैं यहाँ पर कवर करने वाला हूँ, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे और उन्हीं सभी कमेंट्स का आज रिप्लाई मैं यहाँ पर देने वाला हूँ। तो दोस्तों देखिए आज क्या हो रहा है कि अगर आप अपनी YouTube music library से किसी भी म्यूजिक को डाउनलोड करते हैं, उसे अपनी वीडियो के बैकग्राउंड में यूज़ कर रहे हैं या फिर उसे डायरेक्टली यूज़ कर रहे हैं, तो नीचे जाकर डिस्क्रिप्शन में या फिर उसके नीचे बिल्कुल आपको एक चीज़ दिखाई दे रही है, music in this video. तो क्या ये आपके चैनल पर किसी का कॉपीराइट है? नहीं, ये कोई भी कॉपीराइट ऐसा नहीं है जिससे कि आपकी वीडियो को कोई नुकसान हो सके या फिर आपसे आपका रेवेन्यू मांगा जाए, क्योंकि दोस्तों आप इसके लिए पहले ही पे कर रहे हो। हाँ, आप पहले ही पे कर रहे हो, क्योंकि जब आपको आपकी पेमेंट आती है गूगल एडसेंस से, वो पहले ही इन सभी म्यूजिक के लिए डिडक्ट हो जाती है जो कि हमें यहाँ पर प्रोवाइड किए जा रहे हैं, जो कि यूट्यूब हमें प्रोवाइड कर रहा है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर अब बात आती है कि ये क्यों आ रहा है। तो दोस्तों पिछले टाइम में क्या हुआ था, जब पहले की देखें तो ऐसा नहीं था, पहले किसी भी वीडियो के नीचे ऐसा नहीं आता था, लेकिन यूट्यूब ने कुछ अपडेट्स की, क्योंकि वो दिखाना चाहता था कि ये म्यूजिक कहाँ से लिया गया है, YouTube music library से, इसके आर्टिस्ट का नाम या फिर और चीज़ें यहाँ पर जो शो करना चाहता था वो अभी यहाँ पर नीचे शो होती हैं। तो दोस्तों अब बात आती है YouTube music library से हमें कैसे म्यूजिक को डाउनलोड करना है। पिछली वीडियो में बताया था, थोड़ा सा फिर से बता देता हूँ। आपको अपने यूट्यूब स्टूडियो पर जाना है। यूट्यूब स्टूडियो पर जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल रहे होंगे साइट पर, जिसमें लिखा होगा यहाँ पर म्यूजिक। तो आपको YouTube music library पर चले जाना है, वहां से आपको किसी भी म्यूजिक को डाउनलोड करना है। लेकिन आपको यहाँ पर एक चीज का ध्यान रखना है कि जो भी म्यूजिक आप यहाँ पर उसे डाउनलोड करने वाले हो, वहां पर आपको पहले देखना है कि वो एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड म्यूजिक है या फिर एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड म्यूजिक है। अगर इसके बारे में डिटेल में देखना चाहते हो तो यहाँ पर आई बटन में लिंक मिल रहा होगा, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा। उस वीडियो को ध्यान से देख लेना, प्रॉपरली देख लेना। तो वहां पर मैंने बताया हुआ है कि कौन सी म्यूजिक जब हम डाउनलोड करेंगे उसका हमें अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहां पर उसे जो है क्रेडिट नहीं देना पड़ेगा और किस म्यूजिक के लिए हमें क्रेडिट देना पड़ेगा, ये सारी चीज मैंने उस वीडियो में बताई हुई है, एक बार उस पर भी चले जाइएगा। तो यहां से मैं आपको थोड़ा सा बता ही देता हूं। जैसे देखिए जो आप यहां पर म्यूजिक देख रहे होंगे, कईयों के यहां पर क्या आ रहा है, सीसी लिखकर आ रहे हैं, मतलब कि जो ये वाले ऑडियो है आपको जब इस पर आप सीसी पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको कॉपी पेस्ट करने का आएगा कि इस आर्टिस्ट ने ये वाला म्यूजिक बनाया है, तो आपको अपने डिस्क्रिप्शन में इसे डालना पड़ेगा।
लेकिन जिस पर ये नहीं आ रहा है तो आपको वहां पर क्या कर सकते हैं, आप उसे डायरेक्टली अपनी वीडियो पर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको किसी को भी क्रेडिट देने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा बता दिया, डिटेल में जाने के लिए उस वीडियो को देख लीजिएगा। तो दोस्तों फिर से बात करते हैं कि जो music in this video आ रहा है, अब मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ बताता हूं कि यहां से मैंने YouTube से इसको स्टडी किया है। YouTube कम्युनिटी में जब मैंने इसको पढ़ा तो वहां पर क्या लिखा हुआ है वो आपको मैं यहां पर अभी आपकी स्क्रीन पर दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों देखिए, जैसे हम यहां पर अपने YouTube को जाकर ओपन करते हैं, YouTube पर जाने के बाद आपको अपने चैनल वाले चीज़ पर क्लिक करना है। वहां पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको सेटिंग्स के नीचे ऑप्शन मिलेगा हेल्प एंड फीडबैक, तो हमें इस पर क्लिक करना है। जब मैं इस पर क्लिक करता हूं, यहां से मैं आपको पूरी डिटेल में बताने वाला हूं जो यहां पर YouTube ने हमें नोटिफिकेशन दिया हुआ है। तो यहां पर हेल्प पर जाकर हमें लिखना है YouTube music library claim. जैसे मैंने देखिए यहाँ पर सर्च किया था, पहले ही आ गया, इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। तो दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने फर्स्ट ऑप्शन है use music and sound effects from audio library, तो इस पर क्लिक करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको इसका लिंक चाहिए डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डायरेक्टली जाकर आप रीड कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए पूरा लिखा हुआ है कैसे हमें म्यूजिक को डाउनलोड करना है, ऑडियो लाइब्रेरी को ओपन करना है यूट्यूब स्टूडियो से जाकर, उसके बाद लेफ्ट हैंड मेन्यू में आपको ऑडियो लाइब्रेरी मिलेगी, वहां से डाउनलोड करना है। म्यूजिक फाइंड कैसे होंगे या फिर साउंड इफेक्ट कैसे मिलेंगे, उसको प्ले या डाउनलोड कैसे करना है। तो जो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है गिव एट्रीब्यूशन, तो जिन पर यहाँ पर क्रिएटिव कॉमन्स का साइन है तो दोस्तों आपको उसका एट्रीब्यूशन देना होगा, मतलब कि उसका क्रेडिट आपको देना ही पड़ेगा। तो वो कहाँ से देना पड़ेगा, जैसे देखिए यहाँ पर हमें एक ऑप्शन दिख रहा है पॉपअप विंडो के साथ में क्लिक कॉपी का, तो उस पर क्लिक करेंगे आप तो उसके साथ क्या होगा, उसके साथ उसका सारा जो आर्टिस्ट का पूरा जो एट्रीब्यूशन होगा वो उसके कॉपी हो जाएगा और आपको अपने रजिस्टर में जाकर डायरेक्टली उसे पेस्ट करना है। तो दोस्तों यहाँ पर क्लियर है कि अगर आप एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड म्यूजिक को यूज करेंगे तो उसका आपको एट्रीब्यूशन मतलब कि क्रेडिट अपनी वीडियो में देना ही देना पड़ेगा। तो दोस्तों अब यहाँ पर एक और चीज लिखी हुई है, if you want to find music that has standard YouTube audio library licence. तो दोस्तों अगर आप ऐसा म्यूजिक यूज कर रहे हो जिस पर आपको सीसी वाला ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, आप उसे विदाउट क्रेडिट दिए हुए ही अपनी वीडियो पर यूज़ कर सकते हैं। हाँ, अगर नीचे आ भी जाए music in this video कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपको ऐसी जो ऑडियो आपने अगर डाउनलोड किया होगा कोई म्यूजिक तो उसका क्रेडिट नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर है। तो अब क्वेश्चन जो ज़्यादा आ रहा था वो क्या था कि क्या हम YouTube music library से जब हमने म्यूजिक को डाउनलोड किया, डाउनलोड करने के बाद उसके बाद क्या हुआ, हमारी वीडियो के नीचे music in this video लिखकर आ रहा है, तो क्या हमारी ये वाली वीडियो monetize होगी? अगर monetize हो भी गई तो क्या इससे हमें अर्निंग होगी? तो इसी चीज़ का यहाँ पर मैं आपको आंसर देने वाला हूँ। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, if you are in YouTube partner program you can monetize videos with music and sound effects from the audio library. मतलब कि इसका क्या मीनिंग है, अगर आप YouTube music library से किसी भी म्यूजिक को डाउनलोड कर कर उसे यूज़ कर रहे हो तो हाँ आप अपनी वीडियो को monetize कर सकते हैं। मतलब कि यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है कि आपको अपने किसी भी रेवेन्यू को किसी के साथ शेयर नहीं करना पड़ेगा। जैसे देखिए copyright safe music and sound effects downloaded from the audio library won't be claimed by a right holder through the content ID system. मतलब कि जो भी ऑडियो आपको YouTube लाइब्रेरी पर मिलेगी तो उस पर उसका जो कंटेंट आईडी है उस पर कोई भी क्लेम कर कर जिसने उसे बनाया भी हो वो आर्टिस्ट आपको क्लेम कर कर ये नहीं कह सकता कि आप मुझसे अपना रेवेन्यू शेयर करो या फिर आपको कॉपीराइट नहीं दे सकता। तो दोस्तों अब तक जो YouTube ने यहाँ पर गाइडलाइंस दी हुई हैं वो यही वाली है कि आप उन्हें किसी भी टेंशन के बिना यूज़ कीजिए, अपनी किसी भी वीडियो में यूज़ कीजिए। बस जो क्रेडिट देने वाली ऑडियो है उन पर आप क्रेडिट दीजिए, जिस पर ज़रूरत नहीं है उस पर नहीं दीजिए। अगर music in this video आ भी रहा है तो कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। बाकी दोस्तों ऐसी बात है कि YouTube पर जैसे आपको भी पता होगा डेली अपडेट्स आती ही रहती हैं, तो ये वाली जो अपडेट्स आ रही हैं मैंने अब तक आपको बता दिया है, जो अपडेट्स आई हुई थी उसके बारे में मैंने आपको पूरी डिटेल में यहाँ पर बताया है, आपकी वीडियो monetize हो सकती है। और बाकी क्या है कि आने वाले टाइम में YouTube क्या करता है वो तो YouTube को ही पता है, लेकिन होप सो ऐसा नहीं होगा कि YouTube music library से जो हम म्यूजिक डाउनलोड करेंगे उन पर भी कोई प्रॉब्लम आए। तो दोस्तों अभी तक यही था, पूरी डिटेल में बता दिया है आपको कैसे डाउनलोड करना है, कहां से कौन सी ऑडियो को डाउनलोड करना है, किस ऑडियो का क्रेडिट देना है YouTube music library से। तो दोस्तों आपकी वीडियो 100% आप monetize कर सकते हो, इस बात की भी आपको टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों ये था आज का पूरा टॉपिक और मैं उम्मीद करता हूं आपको डिटेल में पूरा समझ आ गया होगा। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन रहता है तो दोस्तों आप इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको यहाँ पर मेरी नीचे मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में जाकर आप वहाँ पर मुझे मैसेज कीजिए, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करने की, उसका आंसर देने की। तो दोस्तों बहुत सारे दोस्त मुझे कमेंट्स करते हैं और मैं उनका रिप्लाई करता हूं, उनके लिए वीडियोस भी बनाता हूं। जो मैंने अपना सेशन एक रखा हुआ है रिप्लाई टू कमेंट सेशन, आप मेरे चैनल पर जाकर वॉच कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, बेल आइकन को हिट कर दो, क्योंकि इसी तरह से रिलेटेड कंटेंट आपको मेरे चैनल पर मिलते रहेंगे। तो दोस्तों जल्दी मिलेंगे ऐसी और कई नई वीडियोस के साथ, तो तब तक के लिए आप सभी को अलविदा दोस्तों।